जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Exam Soch पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करेंगे संविधान के प्रमुख अनुच्छेद। इस टॉपिक से आपके हर एक एग्जाम में एक से दो प्रश्न पूछा जाता है और मैं आपसे यकीन से कहता हूं, अगर आपने इस पूरी वीडियो को देख लिया तो आप आसानी से इन प्रश्नों को कर लेंगे। टॉप हंड्रेड क्वेश्चन के माध्यम से हम संविधान के सभी प्रमुख अनुच्छेद को इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही शानदार जबरदस्त होगी। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन का उल्लेख है? तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? आर्टिकल 124 में किया गया है। अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में बताया गया है अनुच्छेद 124 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने के राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में बताया गया है? उच्चतम न्यायालय से राष्ट्रपति परामर्श मांग सकता है, ये अनुच्छेद 143 में बताए गए हैं, आर्टिकल 143 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल का उल्लेख है? तो संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल का उल्लेख किया गया है? अनुच्छेद एक सौ तिरपन में, आर्टिकल 53 में, 153 में राज्यपाल का उल्लेख किया गया है, गवर्नर का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद एक सौ तिरपन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य की कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित होंगी के बारे में बताया गया है? तो किस अनुच्छेद में बताया गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित होंगी? ये बताया गया है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ चौवन में, आर्टिकल 154 में बताया गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित होंगी, गवर्नर में निहित होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल का कार्यकाल के बारे में बताया गया है? राज्यपाल के कार्यकाल के बारे में अनुच्छेद एक सौ छप्पन में बताए गए हैं, आर्टिकल 156 में गवर्नर का कार्यकाल बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य का महाधिवक्ता के बारे में बताए गए हैं? राज्य के महाधिवक्ता के बारे में अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में बताए गए हैं, आर्टिकल 165 में राज्य के महाधिवक्ता के बारे में बताए गए हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल को जानकारी देने के संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्य के बारे में बताए गए हैं? मुख्यमंत्री के कर्तव्यों के बारे में बताए गए हैं दोस्तों अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में, आर्टिकल 167 में मुख्यमंत्री के कर्तव्यों के बारे में बताए गए हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के विधानमंडलों के गठन का प्रावधान के बारे में बताया गया है? तो राज्यों के विधानमंडलों के गठन का प्रावधान किसमें किया गया है? आर्टिकल 168 में, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय के प्रावधान के बारे में बताया गया है? तो किस अनुच्छेद में बताया गया है कि राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट होगा, उच्च न्यायालय होगा? अनुच्छेद 214 में बताए गए हैं, आर्टिकल 214 में बताए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में विधान परिषद का सभापति और उपसभापति के बारे में बताया गया है? विधान परिषद के सभापति और उपसभापति के बारे में अनुच्छेद एक सौ बयासी में बताए गए हैं, आर्टिकल 182 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में विधान परिषद के उपसभापति और सभापति के तौर पर कार्य करने की शक्तियां के बारे में बताए गए हैं? उपसभापति और सभापति के तौर पर कार्य करने की शक्तियों के बारे में किस अनुच्छेद में बताए गए हैं? आर्टिकल 184 में बताए गए हैं, अनुच्छेद एक सौ चौरासी में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य विधानमंडल का सचिवालय के बारे में बताए गए हैं? राज्य विधानमंडल के सचिवालय के बारे में अनुच्छेद एक सौ सत्तासी में बताए गए हैं, आर्टिकल 187 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानमंडल के वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में बताता है? राज्य विधानमंडल के वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में अनुच्छेद 202 है बताता है, आर्टिकल 202 है जो बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति और उनके पद की शर्तों के बारे में बताए गए हैं? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति और उनके पद की शर्तों के बारे में किस अनुच्छेद में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद 217 है दोस्तों, आर्टिकल 217 है जिसके जिसमें बताए गए हैं, आर्टिकल 217 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना के बारे में बताए गए हैं? दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही हाई कोर्ट होगा, किस अनुच्छेद में बताए गए हैं? अनुच्छेद 231 में बताए गए हैं, 231 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत की संचित निधि का उल्लेख है? भारत की संचित निधि का उल्लेख अनुच्छेद दो सौ छियासठ में किया गया है, आर्टिकल 266 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग का उल्लेख है? तो वित्त आयोग का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 280 में किया गया है दोस्तों, आर्टिकल 280 में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में अखिल भारतीय सेवाओं का उल्लेख है? अखिल भारतीय सेवाओं का उल्लेख अनुच्छेद 312 में किया गया है, आर्टिकल 312 में अखिल भारतीय सेवाओं का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का उल्लेख है? संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का उल्लेख किया गया है आर्टिकल 315 में, अनुच्छेद 315 में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के बारे में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति और अवधि के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद 316 में बताया गया है दोस्तों, आर्टिकल 316 में बताए गए हैं लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति और अवधि के बारे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद 330 में बताया गया दोस्तों, आर्टिकल 330 में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण के बारे में बताए गए हैं, रिजर्वेशन के बारे में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में विधानसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद 332 में बताए गए हैं। आर्टिकल 332 में एससी और एसटी के आरक्षण के बारे में बताए गए हैं कि विधानसभा में आरक्षण मिलेगा, यह अनुच्छेद 332 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियां यानी कि एससी के बारे में बताए गए हैं? अनुसूचित जनजातियों के बारे में अनुच्छेद 341 में बताए गए हैं। आर्टिकल 341 में अनुच्छेद 341 में अनुसूचित जातियों के बारे में बताए गए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जनजातियों के बारे में बताए गए हैं? तो अनुसूचित जनजातियों के बारे में अनुच्छेद 342 में बताए गए हैं और एससी के बारे में बताए गए हैं। एससी के बारे में अनुच्छेद 341 में और एसटी के बारे में अनुच्छेद 342 में बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में संघ की राजभाषा का उल्लेख के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद 343 में संघ की राजभाषा का उल्लेख किया गया है, अनुच्छेद 343 में। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में आपातकाल की घोषणा का उल्लेख किया गया है? आपातकाल की घोषणा का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद तीन सौ बावन में, आर्टिकल थ्री थर्टी फिफ्टी टू में आपातकाल की घोषणा बताई गई है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में उपबंध के बारे में बताए गए हैं? राज्यों के संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा के उपबंध के बारे में किस अनुच्छेद में बताए गए हैं? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में बताए गए हैं। और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत ही राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन को लागू करते हैं। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत ही राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन को लागू करता है। और पहली बार राष्ट्रपति शासन पंजाब राज्य में लगाया गया था दोस्तों, पंजाब राज्य में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में आपातकाल के दौरान अनुच्छेद उन्नीस के उपबंधों का निलंबन का उल्लेख है? तो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत हैं, आर्टिकल 352 के तहत हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल के बारे में उपबंध के बारे में बताए गए हैं? तो वित्तीय आपातकाल दोस्तों अनुच्छेद 360 में बताए गए हैं। आर्टिकल 360 में वित्तीय आपातकाल के बारे में बताए गए हैं। अनुच्छेद 360 के तहत ही राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन के प्रावधान के बारे में बताए गए हैं? तो संविधान संशोधन जो है दोस्तों ये अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ बताए गए हैं। आर्टिकल 368 में संविधान संशोधन के बारे में बताए गए हैं। और जो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है ये भाग 20 में बताए गए हैं। भाग 20 में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ बताए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के बाहर रहने वाले प्रवासियों के नागरिकों के अधिकार के बारे में बताए गए हैं? अनुच्छेद आठ में बताए गए हैं। आर्टिकल एट में प्रवासियों के नागरिकों के अधिकार बताए गए हैं आर्टिकल एट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव नहीं होगा के बारे में बताए गए हैं? तो ये अनुच्छेद पंद्रह में बताया गया दोस्तों। आर्टिकल फिफ्टीन में बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में शांतिपूर्वक बिना हथियारों के कहीं पर इकट्ठा होने के बारे में बताए गए हैं? तो ये बताया गया है दोस्तों अनुच्छेद उन्नीस क्लोज बी में, आर्टिकल उन्नीस क्लोज बी में बताए गए हैं कि शांतिपूर्वक बिना हथियार के आप कहीं पर भी इकट्ठा हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में देश के किसी भी भाग में आने जाने की स्वतंत्रता के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद उन्नीस क्लोज डी में बताए गए हैं, आर्टिकल उन्नीस क्लोज डी में बताए गए हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में कारखानों, फैक्ट्रियों आदि में भारी काम में चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों पर प्रतिषेध के बारे में बताए गए हैं? तो ये अनुच्छेद चौबीस में बताया गया दोस्तों, आर्टिकल ट्वेंटी फोर में बताया गया है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे फैक्ट्रियों या कारखानों में काम नहीं कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक अधिकार लागू करने संबंधित प्रावधान के बारे में बताए गए हैं? मौलिक अधिकार लागू करने के प्रावधान बताए गए हैं दोस्तों अनुच्छेद 35 में, आर्टिकल 35 में मौलिक अधिकार लागू करने से संबंधित प्रावधान बताए गए हैं आर्टिकल 35 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विषयों के बारे में बताए गए हैं? तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विषय बताए गए हैं दोस्तों अनुच्छेद इकहत्तर में, आर्टिकल 71 में बताए गए हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में प्रत्येक जनगणना के बाद सीटों का पुनः समायोजन के बारे में बताए गए हैं? प्रत्येक जनगणना के बाद सीटों का पुनः समायोजन के बारे में अनुच्छेद बयासी में बताए गए हैं, आर्टिकल 82 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का उल्लेख है? लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद तिरानबे में, आर्टिकल 93 में लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में बताए गए हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यसभा के सभापति और उपसभापति, लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद सत्तानवे में बताए गए हैं, आर्टिकल 97 में उपसभापति, सभापति और लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में संसद में प्रकलन के संबंध में प्रक्रिया के बारे में बताए गए हैं? प्रकलन के संबंध में प्रक्रिया के बारे में अनुच्छेद 113 में बताए गए हैं, आर्टिकल 113 में बताए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में कुछ रिट जारी करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय को शक्तियों के प्रदान करने के बारे में बताए गए हैं? तो सुप्रीम कोर्ट को कुछ रिटें जारी करने की शक्तियां प्रदान की गई हैं, ये किस अनुच्छेद में बताए गए हैं? अनुच्छेद 145 में बताए गए हैं, आर्टिकल 139 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल की सहायता और सलाह के लिए मंत्रिपरिषद का उल्लेख है? तो अनुच्छेद एक में है, आर्टिकल 163 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों में विधान परिषदों का बनाना और भंग करना के बारे में बताए गए हैं? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में बताए गए हैं, आर्टिकल 169 में राज्यों में विधान परिषद को बनाना और भंग करने के बारे में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में विधानमंडल में धन विधेयक की परिभाषा के बारे में बताए गए हैं? विधानमंडल में धन विधेयक की परिभाषा के बारे में अनुच्छेद 199 में बताए गए हैं, आर्टिकल 199 में बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा और विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद 326 में बताए गए हैं, आर्टिकल 326 में बताए गए हैं कि लोकसभा और विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा, यह अनुच्छेद 326 में बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाति यानी कि शेड्यूल कास्ट के लिए राष्ट्रीय आयोग का उल्लेख है? तो अनुच्छेद 338 में है दोस्तों, आर्टिकल 338 में शेड्यूल कास्ट के लिए राष्ट्रीय आयोग का उल्लेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों की सीमा और नाम में परिवर्तन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 3 में है, आर्टिकल 3 में है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में बोलने की स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में बताए गए हैं? तो अनुच्छेद उन्नीस क्लोज ए में बताए गए हैं, आर्टिकल उन्नीस क्लोज ए में बोलने की और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा के बारे में बताए गए हैं? संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा के बारे में अनुच्छेद 120 में बताए गए हैं, आर्टिकल 120 में बताए गए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम इसका नेक्स्ट पार्ट डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगी। कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए तो हम ऐसी और भी वीडियो जरूर बनाएंगे। Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।